नमस्कार। कलकत्ता हाई कोर्ट के पूर्व जज जस्टिस अभिजीत गंगोपाध्याय भाजपा में शामिल हो गए हैं। जस्टिस अभिजीत गंगोपाध्याय के इस फैसले के बाद से ही Congress पार्टी और विपक्षी इकोसिस्टम पूरी तरह से उन पर हमलावर है। ऐसे में यह सवाल खड़ा होता है कि आखिरकार इसमें इतना हंगामे वाली कौन सी बात थी। शायद इसका जवाब हो सकता है जस्टिस गंगोपाध्याय का भाजपा ज्वाइन करना। शायद वे Congress, टी एम सी या लेफ्ट पार्टी ज्वाइन करते तो इतना हंगामा नहीं होता। लेकिन हर बार की तरह शायद इस बार भी Congress अपने पुराने करतूतों को भूल चुकी है। तो चलिए हम आपको उन पुराने दिनों को याद दिलाते हैं। आपको बता दें कि ऐसा पहली बार नहीं है जब कानून और सियासत के बीच अदला बदली हो रही है, बल्कि इससे पहले Congress शासनकाल में ही ऐसे कई मामले सामने आए जब एक जज को पहले सत्ता में बैठाया गया और फिर इस्तीफा दिलाकर चुनाव लड़ाया गया। इसमें दो नाम मुख्य रूप से सामने आते हैं। एक पूर्व जज सी जे आई रंगनाथ मिश्रा, जिन्हें Congress ने उन्नीस सौ अंठानवे में राज्यसभा भेजा था, और फिर दूसरा Baharul Islam का। यहां सबसे पहले बात करते हैं Baharul Islam का। Baharul Islam का जन्म एक मार्च उन्नीस सौ अठारह को असम के कामरूप में हुआ था। पढ़ाई लिखाई कॉटन कॉलेज गुवाहाटी और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से हुई। Baharul Islam ने उन्नीस सौ इक्यावन में असम हाईकोर्ट में वकालत की प्रैक्टिस शुरू की। वकालत करते करते उन्हें अभी पांच साल ही हुए थे कि उनकी राजनीति में एंट्री हो गई। उन्नीस सौ छप्पन में Baharul Islam Congress पार्टी के सदस्य बने। असम Congress में वह ऊंचे ओहदों पर भी रह चुके थे। इधर वकालत में भी उनकी तरक्की हुई और उन्होंने उन्नीस सौ अंठावन में सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस शुरू कर दी। इसके बाद साल आया उन्नीस सौ बासठ। उस वक्त पंडित जवाहरलाल नेहरू जीवित थे। तब Congress ने उन्हें राज्यसभा सांसद बना दिया। वे लगातार दो बार राज्यसभा सांसद रहे। उन्नीस सौ अड़सठ में कार्यकाल खत्म हुआ तो उन्हें दोबारा राज्यसभा भेज दिया गया। लेकिन दूसरा कार्यकाल पूरा होता इससे पहले उन्होंने उन्नीस सौ बहत्तर में इस्तीफा दे दिया। जब इस्लाम ने इस्तीफा दिया तो सवाल खड़े हुए कि आखिरकार अब क्या हुआ। लिहाजा इसका जवाब भी तुरंत मिल गया। जस्टिस इस्लाम के इस्तीफे के तुरंत बाद तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने उन्हें असम और नागालैंड हाई कोर्ट में जज बना दिया। उस वक्त कॉलेजियम व्यवस्था नहीं थी, लिहाजा सरकार जज नियुक्त करती थी। बीस जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को उन्होंने असम एवं नागालैंड हाई कोर्ट में बतौर जज ज्वाइन किया। वर्तमान में इसे गुवाहाटी हाई कोर्ट के नाम से जाना जाता है। ग्यारह मार्च उन्नीस सौ नवासी को जस्टिस इस्लाम गुवाहाटी हाई कोर्ट के कार्यवाहक और सात जुलाई उन्नीस सौ नवासी को पूर्णकालिक मुख्य न्यायाधीश बने। एक मार्च उन्नीस सौ नवासी को वे रिटायर हो गए। Baharul Islam करीब आठ साल तक हाईकोर्ट के जज रहे। Baharul Islam से Congress पार्टी को इस कदर हमदर्दी थी कि Congress उन्हें किसी भी हाल में खाली नहीं छोड़ना चाहती थी।
जस्टिस Baharul Islam ने इधर इस्तीफा दिया और दूसरी तरफ प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने उन्हें वापस दिल्ली बुला लिया। हाईकोर्ट से रिटायर होने के करीब नौ महीने बाद यानी दिसंबर उन्नीस सौ अस्सी में वे सुप्रीम कोर्ट के जज नियुक्त कर दिए गए। हाईकोर्ट से रिटायर होने के बाद सुप्रीम कोर्ट ज्वाइन करने का यह अपने आप में अजीबो गरीब मामला था, क्योंकि ऐसी घटना आजाद भारत के इतिहास में कभी देखने को नहीं मिली थी। जितनी आलोचना उनकी इस अजीब नियुक्ति की हुई, उससे कहीं ज्यादा उनके विदाई की हुई। सुप्रीम कोर्ट में कार्यकाल खत्म होने के छह हफ्ते पहले ही उन्होंने तेरह जनवरी उन्नीस सौ तिरासी को अपने पद से फिर इस्तीफा दे दिया। जिस वक्त उन्होंने अपना इस्तीफा दिया, उन दिनों असम में चुनाव हो रहे थे। उन्नीस जनवरी को नामांकन का अंतिम दिन था। तेरह जनवरी को इस्तीफा देने के बाद Congress ने Baharul Islam को असम के बारपेटा लोकसभा से उम्मीदवार घोषित कर दिया। नामांकन दाखिल हुआ, लेकिन असम में उन दिनों हिंसा जोरों पर थी, लिहाजा चुनाव टाल दिए गए। लेकिन Baharul Islam से Congress को इतना प्रेम था कि Congress पार्टी ने उन्हें तीसरी बार राज्यसभा का सदस्य बनाया। लिहाजा बात कर लेते हैं पूर्व सी जे आई रंगनाथ मिश्रा की। पूर्व सी जे आई रंगनाथ मिश्रा को Congress ने वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे से दो हज़ार चार तक राज्यसभा में भेजा था। वे देश के इक्कीसवें मुख्य न्यायाधीश थे। उनका कार्यकाल पच्चीस सितंबर उन्नीस सौ नब्बे से चौबीस नवंबर उन्नीस सौ इक्यानवे तक रहा। जस्टिस मिश्रा उन्नीस सौ तिरासी में सुप्रीम कोर्ट में नियुक्त हुए थे और उन्नीस सौ नब्बे में सी जे आई बने थे। उन्नीस सौ चौरासी में हुए पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या के बाद भड़के सिख दंगों की जांच के लिए राजीव गांधी सरकार ने रंगनाथ मिश्र आयोग का गठन किया था, जिसने अपनी रिपोर्ट उन्नीस सौ छियासी में सौंपी थी। जस्टिस मिश्रा ने अपनी रिपोर्ट में Congress को क्लीन चिट दी थी, लिहाजा कहने वाले यह भी कहते हैं कि उन्हें इस फैसले के इनाम के रूप में राज्यसभा की सीट मिली थी। यानी कानून के गलियारों से सियासत का यह सफर बहुत पुराना है। वो बात अलग है कि Congress अपने दिनों को भूल इन दिनों को ज्यादा याद करती है। बहरहाल जस्टिस अभिजीत गंगोपाध्याय भाजपा में शामिल हो चुके हैं। अब देखना यह है कि भाजपा आगामी लोकसभा चुनाव में जस्टिस गंगोपाध्याय को किस सीट से अपना उम्मीदवार घोषित करती है। बहरहाल इस वीडियो में इतना ही। नमस्कार।